हेलो स्टूरेंज आज हम मॉडल पेपर 25 करने जा रहे हैं प्रेक्टिस से हमारा यह 25 है और रंजी सर की बुक से है ओके सो लेट्स बेगिन मतलब father of empiricism किसे कहा जाता है तो correct answer क्या हो जाएगा c फ्रेंसिस बेकन को father of empiricism कहा जाता है अगला कोस्चन है हम जल्दिल्दी करेंगे जहां explain की जरूत होगी महाँ जरूर explain करेंगे आगे क्या कह रहा है Who is called one of the fathers of modern science किसे father of modern science कहा जाता है तो correct answer यहाँ पे क्या हो जाएगा B Francis Bacon को ही father of modern science कहा जाता है Next Francis Bacon is the best known for Francis Bacon किसके लिए जाने जाते हैं तो correct answer यहाँ पे महरा क्या हो जाएगा A promotion of the scientific method के लिए वो जाने जाते हैं यहाँ पे महरा correct answer A हो जाएगा Next अगला question है Who wrote noam और गनम यह किस ने लिखा है यह किस ने लिखा है तो correct answer यहाँ पे हो जाएगा Francis Bacon का ही यह work है Okay, next How many essays were written by Bacon Bacon ने कितने essay लिखे यहाँ तो यहाँ पे correct answer क्या हो जाएगा 3 edition में publish हुआ था 3 edition में publish हुआ था इनका इससे Okay, कब-कब हुआ था यह हम जान लेते हैं कि कब-कब उनका इससे publish हुआ था तो पहली बार उनका इससे 15, 97 में publish हुआ था Second edition जब आया था तो 1612 में यह आपका second था और 1597 में sorry first था और 1612 में second था and last जो इनका इडिशन आया था 1625 में यानि कि third edition इनका आया था तो बेकदन का इससे ना तीन इडिशन में publish हुआ था पहला है 1597 में में दूसरा है 1612 में तीसरा है 1625 में तो यहां पर correct answer 58 हो जाएगा आगे बढ़ते हैं who wrote about Francis Bacon किसने Francis Bacon के बारे में लिखा है the wisest, brightest and the meanest of mankind यह किसने लिखा है the wisest मतलब क्या कहा गया है कि मानो जातिका सबसे बुद्धिमान, प्रतिबा, सालिय और मतलबी किसने Francis Bacon को कहा है तो correct answer क्या हो जाएगा Alexander Pop नहीं कहा है तो यहां पर मारा correct answer हो जाएगा A, next which English writer said किस English writer नहीं कहा है English is a vulgar language and would remain so forever किस English writer नहीं कहा कि अंग्रेजी एक असलील भासा है और यह हमेशा रहेगी यह किस नहीं कहा है तो correct answer यहां पर मारा क्या हो जाएगा C, Francis Bacon साहब नहीं यह बात कही है कि अंग्रेजी एक vulgar language है मतलब अंग्रेजी एक असलील भासा है जो हमेशा रहेगी next besides English in which language Bacon wrote मतलब अंग्रेजी के बजाए Bacon और कौनसी भासा में लिखते थे तो यहां पर correct answer क्या हो जाएगा B, Latin भासा में next आगे बढ़ते हैं in which year Bacon इससे first appeared यहां पर पूछा गया है कि Bacon के इससे पहली बार appeared कब हुए थे कब आये थे तो correct answer क्या हो जाएगा अभी हमने पढ़ा कि उनके जो इससे थे वो 3 edition में आये थे पहला आया था 1597 में दूसरा आया था 1612 में और तीसरा जो एडिशन आया था वो अपके 1625 में आया थे तो यहां पर correct answer यहां पर first पूछा था तो correct answer क्या हो जाएगा 1597 में उनके यही सारे थे जैसे of truth of friendship of love etc सारे उनके इससे थे work थे तो यहां पर पूछा है कि first appeared मतलब पहली बार क्प आया था 1597 में आया था नेक्स्ट एन एलिक्सेंड्राइन इस वर्ड्स लाइन इन तो एलिक्सेंड्राइन जो लाइन होती है वो किस में होती है आयंबिक हेक्सामीटर में होती है तो और तो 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 त blank words is blank words क्या है तो यहां पर ब्राइंग्त रुटरएंब क्या है थो correct answer यहां पर बी हो जाएगा अन्रायम्ट्रामीट क्यों अन्राइंग्त ज्लिए 16th फ्री प्रीवोर्डवर्ण पॉट्री प्रीवक्र क्या क्या होगां गर्रुमutan का क ogni questions easy है इसलिए ज़्यादा time नहीं लगाएंगे by wolf is by wolf क्या है तो corrections यहां पर क्या हो जाएगा पहला ही है first old English epic है by wolf क्या है old English का first epic है okay next जिसके writer का पता नहीं है unknown है I had found my religion nothing seemed more important to me than a book I saw the library as a temple who said this यह किस नहीं कहा है थोड़ा सा मिंदी जान लेते हैं इसका क्या कह रहा है I had found my religion मैंने अपना धर्म पाया था nothing seemed more important to me than a book आगे क्या कह रहे हैं मुझे एक किताब से ज्यादा महतपुड कुछ नहीं लगा मतलब मैंने अपने धर्म में पाया था कि मुझे किताब से ज्यादा महतपुड कुछ नहीं लगा आगे कह रहे हैं I saw the library as a temple मैंने पुस्तेकाले को मतलब मैंने पुस्तेकाले को मैंने पुस्तेकाले को एक मंदिर के रूप में देखा है एसा किस ने कहा था तो कर्रेक्ट अंसर या अपर हमारा क्या हो जाए गा यह हो जायेगा इस को यापस ए इसमें बता रहा कि कौन सी figure of speech है तो death को ही यहाँ पे क्या कर दिया है as a human use किया है तो correct answer क्या हो जाएगा personification यहाँ पे कौन सा personification हो जाएगा क्योंकि death को as a person उसने यूज किया है अगला है find out the figure of speech in he received a mortal wound यहाँ पे कौन सी figure of speech है तो correct answer क्या हो जाएगा transfer epithet यहाँ पे उन्ड जो है यह एक noun है immortal जो है एक adjective है तो यहाँ पे transfer epithet की बात कर रहा है okay epithet मतलब यह होता है adjective next अब यहाँ से questions क्या कह रहे है कह रहा है कि 19 से और 38 से seksperian tragedy hamlet से questions हैं देख लेते हैं इसको whom does judrood rush to see after polonius is killed यहाँ पे क्या कह रहा है कि polonius के मारे जाने के बाद judrood किसे देखने के लिए दौडती है तो correct answer यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा a claudius को देखने के लिए दौडती है कि कहीं claudius को तो भी hamlet ने मार नहीं दिया नेक्स्ट what does gut root compare himself to gut root अपनी compare किस से करती है तो यहाँ पे correct answer क्या हो जाएगा हमारा c the violent ocean से करती है अगे बढ़ते हैं अगला question है what is claudius main concern claudius का मुख concern क्या था उसकी चिंता क्या थी तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा correct answer हो जाएगा d keeping his power उसको अपनी power की अपनी सक्ता की चिंता थी ओके नेक्स्ट what does hamlet accuse rosen cringe and gilliston of यहाँ पर क्या कह रहा है यहाँ पर कह रहा है कि hamlet rosen cringe और gilliston को इस्टेंड पर क्या आरूप लगाता है तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा b being spy for claudius okay तो यहाँ पर correct answer मारा 22 का b हो जाएगा कि rosen cringe और gilliston पर क्या आरूप लगाता है अगला है what does hamlet allow rosen cringe and gilliston to do hamlet rosen cringe और gilliston को क्या करने का अनुमत देता है क्या करने के लिए क्या करने के लिए allow करता है तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा c accompany him back to claudius okay तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा c next who reveals the location of paulonius body paulonius की body का जो जगह थी उसको reveal कोन करता है मतलब paulonius की body कहां पर है इस बात को कोन बताता है तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा d hamlet खुद बताता है okay तो यहाँ पर correct answer d हो जाएगा आगे बढ़ते हैं what what orders does claudius send to England with rosencrange and gilliston यहाँ पर क्या कह रहा है कि claudius यहाँ पर क्या कह रहा है कि claudius rosencrange और gilliston के साथ England क्या संदेशा भेचता है या क्या order करता है क्या order भेचता है लाइंग लैंड किसके साथ बेजता है रोजन क्रेंज और गिलिस्टन के साथ तो करेक्ट इंसर यहां पर क्या हो जाएगा बी डैट हैं लेट कि हैं लेट को वहां मार दिया जाए ओके नेक्स्ट मतलब 14 ब्राज क्या कर रहा होता है जब हुआ है है रोजन क्रेंज और गिलिस्टन के सामने आता है तो यहां पर करेक्ट इंसर क्या हो जाएगा ए ही इस वे टू अटाइक पोलेंड ओके यहां पर करेक्ट इंसर हमारा ए ही हो जाएगा आगे बढ़ते हैं यहां पर क्या कह रहा है कि पोलेंड और नौर्वे की पी संगर्स की प्रकिट से हमलेट क्यों है रहान है तो करेक्ट इंसर यहां पर मारा क्या हो जाएगा यहां पर क्या कह रहा है कि प्रकिट इंसर हमारा क्या हो जाएगा ए अचीव इस रिवेंज नेक्स्ट पॉलिनियस की डिथ की खबर सुनते ही ओफिलिया अपने आपको कैसे समालती है तो यहां पर क्रेक्ट इंसर मारा क्या हो जाएगा यहां पागल हो जाती है ओकी निक्स्ट वाट डज होरेशियो अर्ज गट रूट टूडो होरेशियो गट रूट से क्या करने का अग्रह करता है तो करेक्ट इंसर यहां पर क्या हो जाएगा यहां पर करेक्ट अंसर हमारा क्या हो जाएगा यहां पर क्रेक्ट अंसर हमारा क्या हो जाएगा A that feel sorry they feel they feel that he ought to be king okay next what advice does Claudius give to Liertes मतलब Claudius Liertes को क्या advice देता है तो यहां पर करेक्ट अंसर हमारा क्या हो जाएगा B हो जाएगा that that he should seek revenge on whoever is responsible for Polonius death मतलब बदला लेने के लिए कि तुम्हारे फादर को मारा है तो उसके लिए बदला लेने के लिए कहता है what does Hamlet's letter to Horacio say मतलब Hamlet का जो लेटर है वो Horacio को क्या कहता है तो यहां पर करेक्ट अंसर हमारा क्या हो जाएगा C that he is returning to Denmark with news ओके तो यहां पर करेक्ट अंसर हमारा C हो जाएगा आगे बढ़ते हैं why doesn't Claudius punish Hamlet? Claudius Hamlet को सजा क्यों नहीं देता है तो करेक्ट अंसर यहां पर क्या हो जाएगा C because too many people adore Hamlet ठीक है तो करेक्ट अंसर हमारा यहां पर C हो जाएगा next why is Laertes happy about Hamlet return to Denmark? Laertes Hamlet के Denmark वापसी पर क्यों खुश था? क्यों खुश है? okay Laertes Hamlet के Denmark लोटने से क्यों खुश है? यहां पर क्रेक्ट अंसर क्या हो जाएगा A क्यों खुश है? because he plans to kill him क्योंकि वो उसे मारने का प्लान बनाता है इसलिए खुश है okay next when does Laertes plan to kill Hamlet? Laertes Hamlet को कब मारने का प्लान बनाता है? तो करेक्ट अंसर यहां पर क्या हो जाएगा? C हो जाएगा at a fencing match okay next what do Laertes and Claudius plan to do if Hamlet wins the duel? यहां पर क्या कह रहा है कि Laertes and Claudius क्या करने की योजना बनाते हैं अगर Hamlet dual जीता है तो यहां पर क्या हो जाएगा C poison him with a cup of wine कि अगर dual जीत जाता है तब हम कैसे मारेंगे उसको क्या कहता है कि poison him with a cup of wine उसके wine में ही हम क्या कर देंगे? जहर मिला देंगे next हम जल्देल्दी कर रहे हैं क्योंकि वीडियो बहुत लिंदी जाती है कि में वीडियो बहुत लिंदी हो जाती है और इसमें explain जहां भी करना रहेगा वहां पर हम explain करेंगे यह easy-easy questions है इसलिए जादा explain नहीं कर रहे है How does Ophelia die? Ophelia कैसे मरती है? तो correct answer यहां पर मारा क्या हो जाएगा A She drowns in a river वो डूब के मरती है अगला question थोड़ा बड़ा है देख लेते इसको What is honor a word? What is that word honor? Heir a trim recovering Who hath it? He that died to Wednesday. Doth he feel it? No doth he यहां पर doth न यह does है Doth he hear it? No is it insensible then To the dead But will it not live with the living? No why Detraction will not suffer it Therefore I will none of it Honor is a mayor इसका चन एक minute इसको थोड़ा सा छोटा करते है तो क्या कह रहा है कि honor Therefore I will none of Honor is a mayor इसका चन And so ends my catechism आगे क्या कह रहा है कि which character in the following एक minute यहां पर क्या कह रहा है कि which character in the following Shakespeare dramas made this statement about honor Shakespeare की drama में इसे कौन सा character ऐसा है जो सम्मान के बारे में सम्मान के बारे में यह statement कहा है मतब सेक्स्पियर का कौन सा ऐसा character है जिसने सम्मान के ऊपर यह बाते कहीं है तो सम्मान के लिए कौन जाने जाते है फाल्स स्टाफ ही तो यहां पर correct answer हमारा क्या हो जाएगा बी हो जाएगा फाल्स स्टाफ यह फाल्स स्टाफ बोलते हैं फाल्स स्टाफ इन किंग हेंरी फॉर्थ पार्ट में ही यह ओनर के ऊपर इतना सारा वह लंबी चौड़ी स्पीस देते हैं नेक्स इसकी हिंदी नहीं समझेंगे आगे चलते हैं in which of his novels does Italo Calvino construct his narrative through a tarot pack of cards यहां पी क्या कह रहा है इसको समझ ले थे थोड़ी सी हिंदी कह रहा कि अपने किस novel में अपने किस novel में Italo Calvino card के tarot pack के माध्यम से अपनी कथा का यानि कि अपनी narrative मतब अपनी कथा का निर्माड करता है आगे कह रहा है and reinterpret the western canon providing new versions of Oedipus Rex, Faust, Hamlet, Macbeth and Kinglier आगे कह रहा है कि और Oedipus Rex, Faust, Hamlet, Macbeth and Kinglier के नए संस्क्रड परदान करने वाले western canon की फिर से व्याख्या करता है तो किस novel में, पूछा ना कि in which of his novels, किस novel में Italo Calvino की बात कर रहा है तो correct answer यहाँ पर मारा क्या हो जाएगा B, The Castle of Crossed Destinies novel का नाम क्या है The Castle of Crossed Destinies किस play में एक character कहता है मतलब किस play में, किस play में एक character कहता है कहता है कि, हे प्यारे स्रीमान शेक्स्पियर मैं अदालत में अपने अध्यन में उनकी तस्वीर रखोंगा यह कौन सा character कहता है और किस play में तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा A एनॉनिमस प्ले है वो written from parseness पार्नेस जो कब आया था 1601 में आया था तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा मारा A हो जाएगा मतलब वो play ही एनॉनिमस प्ले है क्या है written from पार्नेस नेक्स्ट which volume was prefaced with a poem by Ben Johnson in which Johnson presently hails Shakespeare in a now famous quote as not of an age but for all time यहाँ पर कह रहा है कि जो Ben Johnson है वो किस preface के volume में यह बात कहे है कि Shakespeare not of an age वो एक age के नहीं है बलकि हर age के है तो यह वो किस preface में कहे है किस volume के preface में कहे है तो यहाँ पे correct answer क्या हो जाएगा यह हो जाएगा first folio 1623 में उन्होंने यह बात कही थी अपनी एक poem में अपनी एक poem में ओके next which of the following is considered the first editor of the works of William William Shakespeare यहाँ पर क्या करा है कि निमलिखित में से कौन सा पहला editor है William Shakespeare के work का तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा Nicholas Rowe ओके यही है correct answer हमारा A हो जाएगा आगे बढ़ते हैं Wordsworth made his debut as a character in 1787 when he published a sonnet in Wordsworth 1787 में as a writer sorry यहाँ पर writer है Wordsworth 1787 में as a writer debut किये थे वो और जब उन्होंने अपनी एक sonnet को publish कराया था कहां कराया था तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा B the European magazine में उन्होंने अपनी पहली sonnet को उन्होंने क्या किया था publish कराया था और 1787 में as a writer वो debut किये थे मतलब लिखे थे आये थे as a writer अगला कुशन है Wordsworth fell in love with a French woman Annette Wallen who is 1792 1792 gave birth to dear daughter Wordsworth Wordsworth को एक French woman से प्यार हो जाता है जिनका नाम है Annette Wallen जिन्होंने 1792 में उनकी एक बेटी को जन्म दिया था बेटी का नाम क्या है तो यहां पे correct answer क्या हो जाएगा C. Caroline ओके यह important है पूसता है Caroline ओके next Wordsworth wrote the sonnet Wordsworth एक sonnet लिखते हैं It is a beauteous evening calm and free Recalling our seaside walk with nine year old तो यह उन्होंने किसके लिए लिखा है तो क्रेक्टेसर यहां पी क्या हो जाएगा Caroline It is a beauteous evening calm and free Next अगला question है The first volume of Lyrical Ballads 1798 was published under the author name यहां पे कह रहा है कि जब Lyrical Ballads का first volume आया था 1798 में तो किसके नाम आया था मतलब उस टाइटल पे किसका नाम था तो किसी का नाम नहीं था जब 1798 में लिर्यकल बैलेट आया था तो किसी का नाहीं नाहीं Wordsworth का नाम था नाहीं ST college का किसी का नाम ने था anonymous था तो यहां पे correct answer हमारा क्या ओजघा none of this किसी का नाम नहीं था anonymous था वो anonymous पभ्लिश हुआ था ओके तो यहां पे correct answer हमारा क्या हो जाएगा day आगे बढ़ते हैं which work of Wordsworth was कर impossible that the play should succeed in the representation मतलब असंबव है कि ये play जब ये play representation होगा सफल होगा यह बात असंबव है कि ये play सफल भी होगा इसको सफलता भी मिलेगी यह कहकर words worth को criticize भी किया गया उनके work का और रिजिट भी कर दिया गया तो किस work को किया गया तो characters here यहापे क्या हो जाएगा the boardress इसको ही किया था okay next who was John walking steward that met worse worth in Paris 1792 John walking steward कौन थे जिसे worse worth परिस में 1760 में मिले थे तो characters here यहापे क्या हो जाएगा A an English philosopher and traveler who wrote the apocalypse of nature. मतलब एक इंगलिस फिलोसोफर थे, ट्रावलर थे, जिन्होंने the apocalypse of nature लिखा. तो गरेक्ट नसर यहापे मारा A हो जाएगा. Next. अखला कॉशन है. Milton रोट दा एलिगिया प्राइमा, a first Latin LZ to a friend from St. Paul's his name was. यहाँ पर क्या कह रहा है? यहाँ पर क्या कह रहा है? कि Milton ने अपनी एलिगिया एलिगिया प्राइमा लिखी, जो पहली Latin थी सोक गीद, St. Paul के एक दोस्त के लिए. तो कौन से दोस्त थे वो? करेक्ट नसर यहापे D हो जाएगा, चार्ल्स डियोडेटी. इसके लिए उन्होंने लिखा था, एक लाइटिन एलिजी लिखा था ना, चार्ल्स डियोडेटी के लिए. करेक्ट नसर यहाँ पर D हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं. किसने यह पोएम लिखिया, तो करेक्ट नसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, C. John Milton ने लिखा है. Next. आर्केट्स और कॉमस यह मिल्टन की दो फेमस क्या है? तो करेक्ट नसर यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा? मास्क. यह दोनों क्या है? फेमस मास्क है. Okay, तो 52 का करेक्ट नसर हमारा D हो जाएगा. आगे बढ़ते हैं. Just before his death in 1674, अपने 1674 में अपने death से पहले, अपनी मौत से पहले, मिल्टन supervised a second edition of Paradise Lost. मिल्टन ने Paradise Lost के second edition को क्या क्या? Supervised किया, मतलब देख रेक किया. Accompanied by an explanation. मतलब एक explanation, एक व्याख्या के साथ, why the poem, why the poem rims not, कि poem की कभीता क्यों नहीं गाई जाती है. And prefactory versus by, और prefactory versus by किसके द्वारा किया गया? तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा हमारा? A हो जाएगा. Andrew Marble के द्वारा किया गया था. Okay, तो यहाँ पर correct answer A हो जाएगा. आगे बढ़ते हैं. Which poet saw himself as Milton's political son? किस poet ने अपने आपको देखा Milton के political son के रूप में? तो यहाँ पर correct answer C हो जाएगा, वह William Blake. इन्हों नहीं अपने आपको Milton के political son के रूप में देखा. Okay, next. Mute scene and trial scene अगर in the play. Mute scene और trial scene किसमें है? तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा? Justice में है. Okay. क्योंकि उसी में दिखाया जाता है Mute scene and trial scene. Next. Law is what is a majestic, sorry, majestic edifice sheltering all of us. Who says this injustice? Justice में यह बात कोन कहता है? तो correct answer यहाँ पर मारा क्या हो जाएगा? A. The judge. यह बात judge कहते हैं. Okay, next. थोड़ा blur है. The title of the play justice. Justice, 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 justice play, उसकी title क्या है? To correct answer, यहाँ पर क्या हो जाएगा? Ironical है. Okay, क्या है? Ironical है. Next. A song or hymn of grief or lamentation, especially one intended to accompany funeral or memorial rights. यहाँ पर क्या है? यहाँ पर क्या कहरा है? कि शोक या विलाब मतलब grief miss क्या होता है? दुख या शोक मनाना, lamentation मतलब विलाब करना. तो क्या कहरा है कि शोक या विलाब की एक गीत या भजन? song या hymn मतलब क्या होता है? भजन. मतलब शोक या विलाब की एक गीत या भजन, especially यानि कि विशेश रूप से funeral, funeral मतलब क्या होता है? अन्तिम संसकार, memorial rights में इसक्या होता है? इसमारक संसकार. तो यहाँ पर क्या कहरा है? कि एक शोक या विलाब की एक गीत या भजन विशेश रूप से अन्तिम संसकार या इसमारक संसकार में साथ देने का इरादा है. तो उसके क्या बोलते हैं यहाँ पर? तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा? C. डर्ज बोलते हैं. मतलब एक comic words है जो irregular rhythm में लिखी जाती है. उसे dogerel बोलते हैं. क्या बोलते हैं? Dogerel. ओके इसका यूज चौसर ने किया है. Next. A short pastoral poem usually in a dialogue. मतलब यहाँ पर क्या कह रहा है कि एक छोटी दिहाती कविता usually in dialogue आम तोर पर सम्वाद में on the subject of rural life. और क्या कह रहा है कि Rural Life and the Society of Shepherds और क्या कह रहा है कि ग्रामिड जीवन और चरवाहों के समाज के विसाय पर Depicting Rural Life as free from the complexity and corruption of more civilized life. आगे क्या कह रहा है कि ग्रामिड जीवन को अधिक सब है. जीवन की जटीलता और भरष्टा चार्ट से मुक्त रूप में दर्साती है. ऐसी कौन सी कब्दा है ये? मतलब एक short pastoral poem है जिसके जो आम तोर पर dialogue में होती है और जिसका subject ग्रामिड जीवन का होता है और Shepherds के बारे में होता है. तो कौन सी है? ये सारे आप याद करना है ना आप इसका जो भी keyword ना वो याद करें जैसे ये एक pastoral poem है dialogue form में होती है इसका जो subject है वो ग्रामिड जीवन का है ओके Shepherds का ये सारे keyword है तो वो क्या है? कौन सी कब्दा है? देख लेते हैं तो correct answer यहाँ पर मारा क्या हो जाएगा? एको लॉग है ओके यहाँ पर एलेजी पर नहीं जाएंगे यहाँ पर क्या है? एको लॉग है pastoral poem है एको लॉग next आगे कह रहा है omission of a sound are syllable when speaking यहाँ पर क्या कह रहा है कि जब एक sound या syllable को छोड़ते हुए मतलब एक sound या syllable को छोड़ देते हैं और जब हम कहते हैं as in I am यहाँ पर M कहते हैं या let us उसे क्या कहते हैं तो उसे Elysian बोलते हैं Elysian क्या होता है समझ लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पर time link यह कि जब हम बोलते हैं जैसे हमने यहाँ पर क्या है I am है यह I am इस तरह लिखते हैं I am लेकिन हम क्या कहते हैं M दुरून बोल देते हैं let us ऐसे हैं let us तो हम क्या कहते हैं let us बोल देते हैं वहाँ पर कहीं न कहीं हम कोई न कोई sound या syllable छोड़ देते हैं जैसे डून्ट है do not को हम क्या कहते हैं don't कहते हैं did not को हम didn't बोलते हैं have not को haven't बोलते हैं तो वही चीज है कि जब हम have not को haven't बोलते हैं तो वहाँ पर कोई sound या syllable उसको क्या कर देते हैं omission कर देते हैं छोड़ देते हैं तो उसी क्या कहते हैं अलेशियन को कहते हैं, तो वही चीज यहां पर पूछ रहा है, कि डिरेक्ट हम साउंड और सेलेबल को छोड़ कि जब हम बोलते हैं, जैसे लिट्ट अस को बोलते हैं, लिट्स, कोई ना कोई साउंड या सेलेबल छोड़ देते हैं, I hope कि अपलों को समझ में आ गया होगा कि एलेशियन क्या है, तो करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा, एलेशियन, ओके आगे बढ़ते हैं, आगे कह रहा है, when the meaning can be understood without them, जब उसके बिना भी अर्थ समझा जा सकता है, उसे क्या कहते हैं, मतलब किसी भी सेंटेंस में अगर कोई सब्द, किसी भी सेंटेंस में अगर कोई सब्द या सब्दों को हम जान बूज के डेली ब्रेटली हम छोड़ देते हैं, और उसको छोड आगे में लिगते लिखते, लिखते लिखते लिखते, फिर हां पे क्या कर देंगे, three dots लगा देते हैं, ऐसे, ऐसे three dots लगा देंगे, समझ में आजाता है कि इसके आगे भी अभी जारी है, अब क्या है हमको अच्छी तरह से समझ में आ 二 उसी को कहते हैं ellipsis, नेक्स्ट यहाँ पर क्या कह रहा है कि किसी भी टेक्स्ट यानि कि किसी भी पार्ट को सुधारने की किरिया और अचेंज में टू करेक्ट और इंप्रूव आट टेक्स्ट फिर क्या कह रहा है कि किसी भी पार्ट को सुधारने की किरिया या किसी पार्ट को ठीक करना या सुधारने के लिए किया गया परिवर्तन क्या कहलाता है मतलग किसी भी पार्ट को उसको सुधारने की किरिया या फिर किसी भी पार्ट को सुधारना या फिर उसको करेक्ट करने की किरिया को कहते हैं तो यहां पर correct answer क्या हो जाएगा B, amendation कहते हैं according to this book B answer इसमें दिया गया है okay amendation नहीं होगा amendation according to this book इसमें answer यहीं दिया गया है okay तो correct answer यहां पर क्या हो जाएगा मारा B हो जाएगा next the ability is shared someone's else feeling or experience by imagining what what it would be like like to be in that person's situations तो यहां पर क्या कह रहा है कि किसी और की भावनाओं को मतलब क्या कह रहा है कि someone else feeling किसी और की भावनाओं को साजा करने की चमता ठीक है share करने की kisी और की भावनाओं को share करने की चमता या यह कलपना करके अनुभो करता है या फिर यह कलपना करके क्या करता है अनुभो करता है what it would be like to be in that person's situation कि यह कैसा होगा, या उस विख्ती की इस्तिתी में हो, उसे कया कहते हैं, तो हम अपनी language में इसको समझते हैं कि क्या कह रहा है यहां पर, इसकी correct answer क्या हो जाएगा, empathy जब हम देखते हैं, empathy क्या होताए, इमपैथी वो अचीज होती है जब हम कोई तकलीफ में रहता है तो हम उसकी तकलीफ को इसकदर उसकी तकलीफ में खो जाते हैं या फिर उसको अपनी जगह पे रख लेते हैं मतलब उसकी जगह पे हम अपने आपको रख लेते हैं तब हम समझ सकते हैं कि वो कितनी तकलीफ में हैं उसी को कहते हैं इमपैथी sympathy क्या होता sympathy मतलब सहानीबूद को यह तकलीफ में है आप उसको console कर रहे हैं उसी को कहते हैं सहानीबूद Next, I speech often in words addressed to an audience by an actor at the beginning of the play. बतल्ब एक speech है जो words में है और यह audience को address की जाती है, actor के द्वारा play के शुरुआत में. मतल्ब किसी भी play के सुरुआत में एक actor के द्वारा एक speech को audience को क्या किया जाता है? address किया जाता है, उसे क्या कहते है. तो यहां पर correct answer हमारा क्या हो जाएगा? क्या कहते हैं जो फूरुवात मतलब प्ले की शुरुवात में बोला जाता है उसे कहते है प्रोलग और जो प्ले के लाट में बोला जाता है उसे कहते हैं एपी लोग बोलते हैं, ओके next आगे क्या कहा रहा है an inscription on or at a tomb और a grave in memory of the one buried there यहां पर क्या कहा रहा है कि किसी भी टॉम टॉम में इस क्या होता है कि ग्रेव मतलब भी कब्र होता है तो किसी भी कब्र क्या कह रहा है कि एक टॉम एक टॉम या कब्र पर वहां दफनाए गए लोगों की याद में एक इंस्क्रिप्शन करना मतलब एक सिला लेक बनाना क्या क प्राइड ग्रूम मतलब एक गीत हो या फिर एक कविता हो जो एक दुलहन या दूलह के लिए दूले के सम्मान में लिखी जाती है या गाई जाती है उसे क्या कहते हैं तो क्रेक्ट एंसर क्या हो जाएगा एक सौंग या पोयम जो किसी ब्राइड या ब्राइड गुरूम के सम्मान में लिखी जाती है या गाई जाती है देट इस कॉल्ड एपिथेला मियम ओके आगे परते हैं वाट सलेस्टियल फिगर इजास्प्रीया है तो यहां पे दिग कर्れक्ट एंसर क्या होंजाई सहर जाएगा भी दरिटींnh की सम्मान मियम यहांखे बढ़ें मियम अगाई प्लम ड़सर और भ्र शव दृख्यकािट incorrectly Со मियम अभरosa Supreme पीशप्र मियागा से 88 टेंपेस्ट से कोश्चन आ गया उन्हें 78 शिक्स्पीर के रोमांस ड्रामेटिक रोमांस यानि की टेंपेस्ट कोश्चन आपको करना है तो देख लेते हैं इसको भी क्या कह रहा है यहां पर क्या कर रहा है कि प्रॉस्पैरो के द्वारा उसे बुलाने के बाद क्या करता है तो करेक्ट नसर यहां पर मारा क्या हो जाएगा सी कर्ज प्रॉस्पैरो श्राब देता है उसे बद मतलब भला बूरा बोलता है according to caliber what did prospero do to anger him कैलिबन के नसर प्रॉस्पैरो ने उसे क्रोधित करने कि लिए क्या किया है उसे गुस्सा कर गुस्सा दिलानी के लिए क्या किया है तो कर्रेक्टिंसर यहां पर मारा क्या हो जाएगा A B ट्रेड एंड एंड एंसलेव्ड हिम ओके नेक्स्ट वाट डू मिरांडा एंड फर्डिनिन डू विन दे फस्स सी इच अदर मतलब मिरांडा और फर्डिनिन क्या करते हैं जब वो एक दूसरे को पहली बार देखते हैं तो कर्रेक्टिंसर यहां पर मारा क्या हो जाएगा B फाल इनलव ओके नेक्स्ट वाट डिस प्रोस्पेरो डू विद फर्डिनिन आफ्टर मिरांडा एंड फर्डिनिन है फालिन इनलव यहां पर क्या कह रहा है यहां पर कह रहा है कि प्रोस्पेरो क्या करता है जब वो जान जाता है प्रोस्पेरो क्या करता है मिरांडा और फर्डिनिन के प्यार में पढ़ने के बाद प्रोस्पेरो फर्डिनिन के साथ क्या करता है तो यहां पर correct answer क्या हो जाएगा B makes him a fist fist means क्या होता है दावद next how does Prospero feel about Miranda and Ferdinand falling in love यहां पर क्या कह रहा है कि Miranda और Ferdinand के प्यार में पढ़ने के बारे में Prospero कैसा महसूस करता है तो correct answer यहां पर क्या हो जाएगा D secretly pleased अंदर यंदर क्या होता है खुश होता है okay next which of the lots expresses the belief that the island is a good place to be यहां पर क्या कहा जा रहा है कि कौन सा lots है कौन सा lots यह विश्वास बताता है यह विश्वास वेक्त करता है कि island एक अच्छी जगा हो सकता है यह कौन कहता है तो correct answer यहां पर B हो जाएगा गुणजैलो okay यहां पर correct answer हमारा क्या हो जाएगा B next who doesn't fall asleep when Ariel enters playing solemn music यहां पर क्या करा है कि जब Ariel गंभीर संगीत बजाते हुए परवेस करता है तो कौन सोता नहीं है तो correct answer यहां पर C हो जाएगा Sebastian and Antonio यह दोनों नहीं सोते हैं जब वो गंभीर संगीत संगीत बचाते हुए अंदर आता है next what do Sebastian and Antonio plot while the others sleep यहां पर क्या कह रहा है कि Sebastian और Antonio ने क्या साजिस रची जबकि दूसरे सो रहते तो उस समय इस ने क्या साजिस रची तो correct answer यहां पर क्या हो जाएगा D to kill Alonso okay correct answer यहां पर हमारा D हो जाएगा next who stops Alonso's murder Alonso की हत्या को कौन रोपता है उसकी murder को कौन रोपता है तो correct answer यहां पर क्या हो जाएगा D Ariel and Gungello okay next what does Sebastian do when everyone wakes up before he and Antonio can kill Alonso यहां पर क्या कर रहा कि Sebastian क्या करता है जब हर कोई उसके और Antonio Alonso के मारने से पहले जागता है Sebastian क्या करता है correct answer यहां पर क्या हो जाएगा A कौन कॉप्ट्स रोपता है okay यहां पर correct answer हमारा A हो जाएगा next अगला कुश्चन है when Trinkulo sees Caliban lying on the ground under a clock what does he do जब Trinkulo Caliban को clock के नीचे जमीन पर पढ़ा हुआ देखता है तो क्या करता है what does he do वह क्या करता है clock मिस होता है लबाद okay तो यहां पर correct answer क्या हो जाएगा B join Caliban under it वो भी उहीं पर लेट जाता है जहां पर लेटा रहता है okay joins Caliban under it अगला कुश्चन है यहां पर क्या कर रहा है कि जब स्टिफैनो ने ट्रिंग क्यूलो और कैलिवन को लबादे की नीचे देखा तो स्टिफैनो को क्या लगता है कि वह देखता है क्या देखता है तो यहां पर correct answer क्या हो जाएगा B A two-headed monster उसको ऐसा लगता है कि वह क्या देख रहा है कि two-headed monster मतलब दो-head वाला monster monster राक्षस What does Caliban do after स्टिफैनो mistakes him for something else यहां पर क्या कर रहा है स्टिफैनो दुआरा किसी और की चीजों के लिए गलती करने के बाद Caliban क्या करता है तो करिक्ट इनसर यहां पर क्या हो जाएगा A He gets drunk ओके यहां पर करिक्ट इनसर मरा हो जाएगा A Next How do स्टिफैनो एं ट्रिंक्यूलो view Caliban when Caliban is drunk यहां पर क्या कर रहा है Caliban की नसे में हूने पर स्टिफैनो और ट्रिंक्यूलो Caliban को कैसे देखते है तो यहां पर करिक्ट इनसर क्या हो जाएगा C As a ridiculous monster कैसे देखते हैं एक ridiculous monster की रूट में देखते है Next What does Caliban offer the two men Caliban दोनों आदमियों को क्या offer करता है यहां पर करिक्ट इनसर क्या हो जाएगा A To show them around Okay, यहां पर करिक्ट इनसर हो जाएगा A Next What is Ferdinand doing at the beginning of this scene? Scene के सुरुवात में Ferdinand क्या कर रहा होता है यानि क्या कर रहा है तो करिक्ट इनसर यहां पर क्या हो जाएगा D Caring Wood Okay, यहां पर करिक्ट इनसर हमारा D हो जाएगा Next What word that Ferdinand uses to describe Mirinda Sayers a Latin root word with her name यहां पर क्या कह रहा है कि Mirinda कira word run करने के लिए Ferdinand किस सब्द का उपयोग करता है उसके नाम के साथ Latin mood sabd साजा करता मत बद शेयर करता है तो यहां पर करिक्ट इनसर हमारा क्या हो जाएगा B Admired तो किस सब्द का उप्योग करता है? Admired का Next, अगला कोशन है How does Miranda react to the news that Ferdinand is a prince? Miranda ये खबर सुनते ही कैसा react करती है कि Ferdinand एक राजकुमार है तो correct answer क्या हो जाएगा? D C seems unconcerned Okay, यहाँ पर correct answer हमारा D हो जाएगा बढ़ते हैं अगले कुश्चुन पर Next What does Miranda ask when she finds out that Ferdinand is a prince? यहाँ पर भी बही कह रहा है कि यहाँ पर कह रहा है What does Miranda? Miranda क्या पूछती जब उचे पता चलता है कि Ferdinand एक राजकुमार है तो क्या वो पूछती है? तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा? B If he loves her क्या वो उससे प्रेम करता है? Okay, next Elegation है What does Miranda do when Ferdinand says that he does love her? यहाँ पर क्या कह रहा है कि Miranda क्या करती है जब Ferdinand उससे कहता है कि वो उससे प्रेम करता है तो Miranda क्या करती है? तो correct answer क्या हो जाएगा? B क्या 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 करती है Okay, next Which of the following is not a part of 14 books in Prelude? यहाँ पर कहरा है निमलिखित में से कौन सा? Prelude में 14 books का part नहीं है तो correct answer यहाँ पर D हो जाएगा Winter Vacation यह नहीं है मतलब Prelude के 14 books में से यह नहीं है Winter Vacation Next Which of the following is an autobiographical poem in blank words? निमलिखित में से कौन सा autobiographical poem है जो blank words में है Wordsworth के द्वारा Intended as the introduction जिसमें introduction है First part to the long three parts epic जो long three parts epic का first part है And philosophical poem recluse और philosophical poem recluse का यह क्या है First part है यानि कि जिसको बोल सकते हैं introduction है तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा हमारा D Prelude यह recluse का क्या है First part है और इसको introduction भी बोल सकते हैं क्योंकि यह introduction भी है यहाँ से आपका grammar का question आ गया है Which of the following poem begins with the line I wonder lonely as a cloud अभी grammar का question नहीं है sorry Which of the following poems begin with the line मतलब कौन सी poem इस line से शुरू होती है तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा diffodils Daffodils इस line से शुरू होती है I wonder lonely as a cloud Okay next अगला question है Which book was divided into 13 books in 1805 version कौन सी book है जो divided है 13 book में 1805 के version में While the 1850 version जबकि 1850 के जो version है had 14 parts उसमें कितने parts है 14 तो कौन सा वो book है मतलब कौन सा यहाँ पर पूछ रहा है कि अट्रसो पांच का जो वर्जन है जिसमें 14 parts है क्या है वो तो यहाँ पर correct answer पूछ रहा है उस work का नाम पूछ रहा है तो यहाँ पर correct answer D हो जाएगा प्रिल्यूड तो तो मारा correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा D अगला question है which of the following works is called a manifesto of English romantic criticism यहाँ पर क्या कह रहा है कि निम लिखीत में से कौन सा work को manifesto of English romantic criticism romantic criticism कहा जाता है तो correct answer क्या हो जाएगा lyrical ballads को कहा जाता है lyrical ballads को क्या कहा जाता है manifesto of English romantic criticism okay next यहाँ पर lyrical ballads के बारे में क्या था question कि 1798 में 1st edition आया था बट वो anonymous आया था किसी का नाम में था कब आया था जब 1800 में preface आया ना तब सरिफ किसका नाम आया था words word का इसकी college का उस वक्त भी नाम नहीं था जब 1800 में lyrical ballads 2nd edition में आया 1800 with preface तब किसका नाम था title पे William Wordsworth का okay next in which year Wordsworth along with his sister Drothi moved back to Lake District and settled at Dove Cottage in the village of Grassmere मतलब क्या कह रहा है कि किस साल किस year Wordsworth और उनकी sister Drothi Lake District आ गये थे और यहीं पे वोए Grassmere की विलेज में ही Dove Cottage में क्या हो गये थे settled हो गये थे किस year तो यहा पे correct answer क्या हो जाएगा 1799 1799 अगला question है In 1805 Wordsworth finished his poem 1850 में में Wordsworth ने इस poem को finish किया था क्या poem to college इस poem को finish किया था sorry 1805 में 1805 में Wordsworth ने इस poem को किस poem को poem to college को finish किया था but refuse to publish it लेकिन इसे publish करने से मना कर दिया था तब तक कब तक he would complete the recluse जब तक recluse complete नहीं हो जाएगी तब तक इन्होंने क्या कर दिया था publish करने से मना कर दिया था A long piece for which poem to college एक long piece है जिसकी poem to college की would be a क्या है वो तो correct answer यहाँ पे क्या हो जाएगा प्रोलाग ओकी वो प्रोलाग भी है अगला कोश्चन है 95 का क्या हो जाएगा A प्रोलाग जब वर्ट्सवर्थ ने लिखा था ना प्रिल्यूड तो उन्होंने यही नाम दिया था poem to college यह प्रिल्यूड यह college को ही dedicated है और उन्होंने poem to college यही नाम दिया था उन्होंने prelude नाम नहीं दिया था उनकी wife ने दिया था 1850 में जब पब्लेश कराया था उन्होंने जब दिया था तो poem to college दिया था अगला question है The divorce track written by Milton from 1643 to 1645 यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो divorce track है यह Milton के द्वारा लिखा गया 1643 से 1645 के बीच में refer to the four interlinked polemical pamphlet यह किसको refer किया गया four interlinked polemical pamphlet को which of the following was among them इन में से कौन सा था निमलिखित में से कौन सा था तो आपके four track यानि के milton के four track कौन कौन से थे the doctrine and discipline of divorce यह भी था दूसरा कह रहा है the judgment of the martin booster यह भी था tetracodon था and cholesterol था तो यह चारो ही इनकी four track थे जो 1643 और 1645 की बीच में आएं तो यहां पर correct answer यहां पर मारा क्या हो जाएगा e all of the above ओके यह चारो ही यहां पर थे ओके next अगला question है which of the following nouns are always used as in plural form यहां पर क्या कर रहा है कि निम लिखित में से कौन सा नाउन हमेशा plural में ही यूज होता है यहां से grammar का question अगया है तो आपके spectacles भी plural में यूज होते हैं tonks भी होते हैं or breeches भी होते है spectacles में इस क्या होता है यहां पर यहां पर यह तीनों ही आपके यूज होते है as a plural noun next find the incorrect match of animals and dear young ones यहां पर क्या कह रहा है कि animal है और उनके बच्चों का यहां पर नाम है कौन सा उसमें incorrect match है तो dear के बच्चे को क्या कहते है font सही है dog के बच्चों को puppy, pup या well यह भी सही है drone के larva pupa, pupa यह भी सही है fox के बच्चे को lamb नहीं कहते है fox के बच्चे को cub कहते है ok c u b क्या कहते है cub कहते है तो यहीं यहीं पर error था यहीं encrypt था fox इसके बच्चे को cub कहते है ok next अगला question है which of the following kind is not a restrictive adjective adjective निमलिखित में से कौन सा restrictive adjective का प्रकार नहीं है तो adjective of quantity यह तो है adjective of number भी है demonstrative adjective यह तीनों है तो कौन सा नहीं पूछा इसमें आपका a पाव हो जाएगा यह नहीं है substantive adjective नहीं है तो character answer यहाँ पर मारा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा अगला question which of the following adjective denote the quality, kind और condition of nouns and pronouns निमलिखित में से कौन सी adjective कौन सा adjective denote करता है क्या denote करता है quality को kind या फिर condition किसकी condition noun और pronoun की condition को denote करता है कौन सा adjective quality बताता है प्रकार बताता है और noun या pronoun की इस्तिथी बताता है कौन सा adjective तो यहाँ पर correct answer C हो जाएगा adjective of quality यह भी है descriptive adjective यह भी बताते है तो यहाँ पर correct answer both A and B हो जाएगा ओके आगे बढ़ते है what is the comparative form of beautiful beautiful का comparative form क्या है तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा A ही हो जाएगा more beautiful और superlative अगर पुछ ले तो most beautiful तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा A next see sang and danced happily identify the nature of the underlined word यह जो डांस पर underlined किया है यह पूछ रहा है कि कौन सा वर्ब है यहाँ पर तो यहाँ पर see sang and danced happily वह गाई और खुसी से डांस कीना ची तो यहाँ पर यह complete sense दे रहा है तो जब complete sense दे रहा थी यह वर्ब हमारा कौन सा वर्ब हो जाएगा intransive वर्ब इसको एक object की जरुवत नहीं है अगला question थोड़ा सा यहाँ पर time लगेगा क्योंकि ग्रामर कर चल रहा है Hema has no control that's his temper Hema ने अपना control नहीं किया अपना temper अपने गुस्य पर उसने control नहीं किया तो यहाँ पर temper पर आया तो correct answer यहाँ पर over हो जाएगा Hema has no control over his temper okay temper की बाद यहाँ पर over हो जाती है आगे He fielded the ball and threw it but it missed the wicket उसने field किया ball को और उसे fake up but यह miss हो गया wicket क्यों क्योंकि दूरी की वज़े से by a distance correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा B next there there is three gift in the car अब three gift की बात कर रहा है car में three gift है यह plural है तो plural ही आएगा correct answer क्या हो जाएगा R हो जाएगा यहाँ पर अगला question He in junior dash me आपका junior हो गया senior हो गया prior हो गया exterior हो गया posterior हो गया prefer हो गया preferable हो गया इन सब के साथ आप क्या लगाते हो do लगाते हो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा do next a pair of scissors that's necessary for craft work यहाँ पर हमको fill करना है वर्व तो यहाँ पर off के बाद तो नहीं देखना बस pair ही देखना off से पहले जो मारा subject उसी को देखके उसी के according हमको अपनी subject रखना है तो correct answer यहाँ पर B हो जाएगा is okay correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा B क्यूंकि off के बाद हमारा क्या हो जाता है object off से पहले subject तो subject को देखके हम अपनी वर्व रखते हैं अगला question find out the correctly spelled word इसमें कौन सा correctly spelled word है तो correct answer क्या हो जाएगा D treacherous treacherous मिस क्या होता है fateless बेवभवा fateless अगला question है इसमें भी बताना है कि कौन सा correct spelled है आपकी कौन सी correct meaning है तो kleptomania k-l-e-p-t-o m-a-n-r kleptomania मिस क्या होता है जिसको चोरी करने का पागलपन होता है हमें सा चोरी करता है भले उसका उद्देश ना हो मतलब उसके काम की चीज ना हो लेकिन वह कहीं भी जाएगा कुछ ना कुछ उठा लेगा उसको चोरी करने का पागलपन होता है तो correct answer यहां पर क्या हो जाएगा हमारा d kleptomania मतलब चोरी करने का पागलपन अगला question है that which outdated are out of use मतलब जो चीज यह outdated हो या प्रशलन में नहीं है out of use है उसे क्या कहते है तो correct answer यहां पर क्या हो जाएगा मारा d हो जाएगा sorry c हो जाएगा d नहीं sorry obsolete क्या हो जाएगा obsolete मेंज क्या होता है जो चीजे प्रशलन में नहीं है outdated प्राचीन out of use okay any cn प्राचीन होता है stable इस्तिर absolute पता ही आप लोग को यहां पर तो correct answer c हो जाएगा okay आगे बढ़ते हैं यहां पर direction दिया है 111 से 115 आपको क्या करना है passage इसको देख लीजी आप लोग हम direct answer की तरफ चलते है तो वैसे PDF प्रोवाइड हो रही है आप इसको प्रेक्टिस से जरूर करिएगा इसकी यह आपके जर्खन TGT में आया भी था ऐसा नहीं है कि पैसे कहीं repeat नहीं होते हैं बट आपकी practice कहते हैं न practice makes man perfect तो वही चीज है यहां पर तो यहां पर देखिए if most law prohibiting occupations occupations for women are obsolete what are they correct answer यहां पर क्या हो जाएगे पैसे से question चल रहा है आपके which of the following title best suit this passage तो यहां पर correct answer क्या हो जाएगा A sex equality आगे बढ़ते हैं according to the passage what is the characteristic of the exiting protective laws for women तो correct answer यहां पर क्या हो जाएगा B outdated यहां पर correct answer मारा क्या हो जाएगा outdated next according to according to this passage equality refers to correct answer D हो जाएगा industrial equality between men and women next what can be inferred from the statement women are forced under bidders in an competitive labor market तो यहां पर correct answer क्या हो जाएगा C they accept lower wage because of fewer fewer employment opportunities तो यहां पर का passage खतम हो गया है यहां पर क्या कह रहा है कि आपको 116-120 आपको क्या करना है one word का question आ गया इसमें बताना है कि कौन सा इसमें इंकरेक्ट है तो देख लेते हैं इसको भी कौन सा इंकरेक्ट है क्या कहा यहां पहले अन्वाइजी टर्भी लेंड काइंड ओफ विमें उसे विरागों कहते हैं यह सही यह पार्ट्र मतलब जघडालू टाइप की और रत वीदियार का रत हों आप अपरियूं क्वांट अपर तेफित। ए ग्रंज सब्सक्राइट आब गयूं आणग और तो यही आपका गलत है, इसमें error part के हाँ है, D में ही है, तो क्या होगा, a person behind time, तो antiquated इसे क्या कहेंगे, anti, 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 q, u, a, t, e, d, antiquated, okay, तो correct न से आपके क्या हो जाएगा, D, next, आगे क्या कह रहा है, a person free from infection, तो हमारा, सबसे पहले, इसमें error है, a person free from infection, मतलब वो वेक्टी जो infection से free हो, तो उसे क्या कहते है, immune कहते है, क्या कहेंगे, immune, immune, okay, immune कहेंगे, I, W, M, U, N, E, immune कहेंगे, बाकी आपका सब सही है, यहाँ पे जीतने भी है, आपके बाकी सब सही है, आपका error part इसी में था, okay, immunity नहीं कहते है, immune, a person with the same name as another, मतलब जिसका same name, उसे name shake कहेंगे, सही है, person who comes to leave in a country, from some other country, मतलब एक विक्ती जो दूसरी country से अपन अपने देश में आ रहा है, तो यानि कि in, इसको ऐसे याद रखो, in, और जो भी वाला आता है, ऐसे, immigrant, यह वाला, emigrant, तो यानि कि अपने देश से दूसरी जा रहा है, exit से याद रखो इसको, okay, a person who is fond of fighting, उसे बैलिकोस कहते है, सही है, बैलिकोस में इसक्या होता है, लड दूसरा कहरा, person who rules without consulting the opinion of others, यही गलत है, हमारा, हमारा error part किसमें है, B में ही है, तो उसे क्या कहते है, autocrat कहते है, autocrat, a, u, t, o, c, r, a, t, autocrat कहते है, okay, तो किसमें error था, B part में ही error था, हमारे, तीसरा कहरा, person who wishes to throw his established anarchist, बाकि सब सही है, आगके B part में ही गलत था, autocrat होगा, आगे चलते है, a place for keeping bees, मतलब जहां मदमक्यों को रखा जाता है, appearing, सही है, a place of good climate, sanatorium, यह भी सही है, आगे क्या कहरा है, a place for washing dishes, adjoining kitchen, तो यही हमारा गलत है, अपके C part में ही error है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, spelling है, सुरी, s-c-u, एक मिनूट, आपके इसी पार्ट में error है, s-c-u-l-e-r-y, secondary, okay, तो यही आपका हो जाएगा, इसकी जगापे, regulatory की जगापे, secondary हो जाएगा, बाकि सब आपका सही है, यहां पे, a place for shelter or refuse, psychiatric hospital, asylum कहते हैं, सही है, अगला question है, 120 का क्या है, a place with gambling tables, gambling tables, मत की जगा को क्या कहते है, casino सही है, a place where prostitutes are available, मतला वो जगा जहां prostitutes available होते हैं, उसे क्या कहते है, brothel, सही है, a political leader who tries to get support by making false promises and using argument based on emotion, तो यही अब आपका गलत हो जाएगा, हमारा right answer का हो जाएगा, 120 में C हो जाएगा, मतला political leader, जो tries करता है, support करने का और जूटे वादे करता है, emotion के साथ खेलता, उसे क्या कहते है, pedagogue नहीं कहते है, यह demagogue कहते है, तो यहाँ पे demagogue, okay, इस ही में error था, तो यहाँ पे पेडagogue होग है, pedagogue नहीं होगा, demagogue होगा, okay, बाकि सब आपका इसमें सही है, अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे क्या कहरा, 121-122, आपको foreign word आ गया है, बताना है, कौन सा उसमें incorrect है, देख लेते हैं, इसको भी, addendum, addendum मतलग होता है, an appendix, a thing or things, यह सही है, आपका, okay, add anti-queue, from ancient time, यह भी सही है, add rbt-rem, यह भी सही है, ठीक है, यहाँ पर beginning की जगहाँ पर क्या कर दिया, कर दिया जाए, यहाँ पर extreme, ओके, तो यहाँ पर add extremum में क्या होता है, to the extreme, इसी में हमारा error था, आगे चलते हैं, अगला क्या कह रहा है, यहाँ पर, add hoc for the purpose only, temporary, यह सही है, add infinitum, without limit forever, यही सही है, add interim, यही गलत है, for the time, यहाँ पर यही हमारा error part है, क्या होगा, for the time being, for the time, यहाँ यहाँ यह नहीं होगा, being होगा, being, okay, for the time being, add interim, यहाँ होता है, for the time being, बाकि आपका d भी सही है, तो गलत क्या था हमारा, c पार्ट में error था, आगे चलते हैं अगला question है अगला question देखते हैं यहाँ पर क्या कर रहा है dash form of the subjective is most often used to talk about recommendation suggestion मतलब यहाँ पर क्या कह रहा है कि dash मतलब जिसकी भी बात कर रहा है यहाँ पर subjective is most often used यह हमेशा use किया जाता है क्या करने के लिए talk about मतलब बात करने के लिए use किया जाता है किस के बारे में recommendation के बारे में suggestion के बारे में advice के बारे में request के बारे में and demands के बारे में and it often follows the word और यह अक시र word को follow करता है तो वो क्या कहलाता है तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा यह the present the present form of subjective अगला question है the past subjective is used after the verb जो past subjective होता है वो used किया जाता है वर्ब के बाद which to indicate वो किस को indicate करता है तो character answer यहां पहे क्या हो जाएगा B an unreal situation को indicate करता है and last question है आज का 125 का question non-finet verbs does action as the root of an independent clause जो non-finet verbs होते हैं वो एक independent clause के रूप में क्या करते हैं action नहीं करते हैं तो यह था आपका 125 question आपको कैसे लगें आज ज्यादा explain नहीं हुआ क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लेंदे हो जाती है बहुत सारे बच्चों को शिकायत भी रहते हैं कि मैं बहुत ज्यादा वीडियो लेंदे हो जाती है सो जितना explain करना था बहुत कम explain किया क्योंकि आप ही लोग चाहते हैं कि कम explain हो इसी लिए इसलिए कम explain किया आपको कैसे लगा और एक चीज और है कि कल की वीडियो में जो मैंने बताया था ना कल का जो प्रेक्टिस सेट मैंने करवाया था उसमें जो फोर कॉष्चन थे कि सॉनिट में इंग्लिस सॉनिट में कितने कॉपलेट्स पाए जाते हैं उसमें एक ही कॉपलेट्स है वो by mistake मुझसे दो पे हो गया okay mind मत करियेा वो गलती से हो गया दो पे वो एक ही कॉपलेट्स होते हैं बट वहाँ पर 2 line की होती है तो शायद मैंने 2 line सोचके यह वहाँ पर 2 लगा दिया लेकिन 1 ही होता है बॉला मैंने 1 ही था लेकिन दो लगा दिया okay तो निवसमें को उबले स्टेंट में जो कॉफिलेटे कि हम जाते हैं फो एक ही पाया चाते हैं लेकिन वह दो लाइन की होते थे हैं तीन क्यांतर तो उफजा ने पाई जाते हैं और वह क्यों तो हीना इंग्लिस क्लासे से जॉइन हो सकते हैं ओके टेलिग्राम पर थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग